अक्सर शपथ ग्रहण चुनाव जीतने के बाद सदन में जीत के आने वाले नेता को दिलाई जाती है, लेकिन मधेपुरा में शराबबंदी कानून को तोड़कर शराब पीने वाले और बेचने वाले को शपथ दिलाई गई। दोनों में अंतर सिर्फ इतना है कि नेता कानून के दायरे में रहकर समाज हित में काम करने की शपथ लेते हैं, जबकि मधेपुरा में दोबारा शराब नहीं पीने और बेचने की शपथ गिरफ्तार लोगों को दिलाई गई, ताकि वे दोबारा शराब का सेवन नहीं करें। वहीं इस पर मधेपुरा के उत्पाद अधीक्षक सुरेंद्र प्रसाद ने कहा कि उत्पाद आयुक्त बिहार सरकार पटना के आदेशानुसार मधेपुरा, सहरसा और सुपौल के उत्पाद विभाग के अधिकारियों के द्वारा संयुक्त रूप से की गई छापेमारी में शराब बेचने और पीने के आरोप में जिले के विभिन्न क्षेत्रों से कुल 109 लोगों को रंगे हाथ गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की गई है। उन्होंने कहा कि सभी गिरफ्तार व्यक्तियों के विरुद्ध विधि सम्मत कानूनी कार्रवाई की जा रही है। सभी गिरफ्तार व्यक्ति को शपथ दिलाई गई है कि वो अब दोबारा नहीं शराब पिएंगे और ना ही बेचेंगे। उन्होंने कहा कि जिले के विभिन्न जगहों से गिरफ्तार 109 आरोप में 15 बेचने तथा चौरानवे पीने के जुर्म में गिरफ्तार किया गया है।
दिनांक बारह दस बाईस को पूरे बिहार में 18 जगहों पर जो है जिला से जो है विशेष छापेमारी अभियान चलाया गया। मधेपुरा में भी जो है दिनांक 12 तारीख को जो है विशेष छापेमारी अभियान जो है सहरसा और सुपौल के जो है संयुक्त रूप से जो है चलाया गया और इस छापेमारी अभियान में जो है टोटल हम लोग एक सौ नौ व्यक्ति को गिरफ्तार किए गए हैं, जिसमें पंद्रह जो है शराब के मुख्य कारोबारी हैं और चौरानवे जो है शराब पीने के जुर्म में जो है गिरफ्तार किए गए हैं। सभी को जो है एक शपथ भी कराई गई है ताकि भविष्य में शराब का सेवन नहीं करेंगे और इसके बाद जो है माननीय न्यायालय के समक्ष सभी व्यक्तियों को जो है कोर्ट में पेश किया जाएगा।
बता दें कि बिहार का पहला जिला मधेपुरा बन गया है, जहां शराब पियक्कड़ और बेचने के आरोप में गिरफ्तार लोगों को इस बात की शपथ दिलाई गई कि वे दोबारा शराब न पिएंगे और न ही बेचेंगे। Punjab kesari TV के लिए मधेपुरा से राजीव रंजन की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।